इस वीडियो में डिस्कस करेंगे you Mumba versus Bengal Warriors के बीच में खेले जाने वाले प्रो कबड्डी सीजन 11 के सेवनटीन्थ मैच को। अभी तक टोटल 16 मैचेस खेले गए हैं एंड 14 मैचेस में वन साइडेड ग्रैंड लीग्स और स्मॉल लीग्स विन किया हमने। जो लास्ट मैच खेला गया था बेंगलुरु बुल्स और पुनेरी पल्टन के बीच में, जो सेम टीम आपको मैंने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड किया था, सेम टीम से सभी मेगा ग्रैंड लीग्स के अंदर रैंक वन था। एक नहीं, दो नहीं, बल्कि फ्रेंड सौ से भी ज्यादा इस मैच के अंदर mini GL, GL and mega GL win हुआ था। इससे पहले भी जो मैचेस खेले गए हैं प्रो कबड्डी सीजन 11 के अंदर, ऑलमोस्ट सभी मैचेस में ग्रैंड लीग्स और मेगा ग्रैंड लीग्स हमने विन किया है। स्मॉल लीग्स की बात करें तो कोई आसपास भी नहीं है। हंड्रेड, टू हंड्रेड के बड़े पॉइंट मार्जिन से लगातार अपने ओपोनेंट्स को हम बीट कर रहे हैं। प्रीवियस ईयर भी जितने भी मैचेस खेले गए थे, अप्रॉक्स 95% मैचेस में जीएल और मेगा जीएल विन हुआ था और इन सभी का रिजल्ट प्रूफ आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़कर देख सकते हो, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में है। अगर इस मैच के अंदर जबरदस्त विनिंग करनी है तो इस वीडियो के स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट वॉच कीजिएगा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे किसको पिक करना है, किसको ड्रॉप करना है, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेस्ट चॉइस कौन होगा, कौन से हाई सिलेक्टेड बड़े प्लेयर आज के मैच में फ्लॉप हो सकते हैं, लाइक प्रदीप नरवाल लास्ट मैच में एक भी सिंगल टीम में हमने उन्हें प्रेफर नहीं किया था। कौन से low selected differential game changer trump card player इस मैच में परफॉर्म करेंगे, लाइक देवांक दलाल या फिर सुशील काम्ब्रेकर। हर मैच के अंदर फ्रेंड्स हम जो भी गेम चेंजर प्लेयर ट्राई कर रहे हैं परफॉर्म कर रहे हैं, यही रीजन रहा कि हमने ऑलमोस्ट सभी मैचेस में ग्रैंड लीग्स और मेगा ग्रैंड लीग्स विन किया है। और कैसे फ्रेंड्स इस मैच के अंदर क्रेडिट प्रॉब्लम को सॉल्व करना, क्रेडिट को मेंटेन करते हुए बेस्ट स्मॉल लीग्स और ग्रैंड लीग्स की टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करनी है, कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी, सब कुछ इस वीडियो में पता चलने वाला। बस एंड तक फ्रेंड्स इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। और अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया, बहुत कुछ आप मिस कर रहे हैं, बट टेलीग्राम चैनल ज्वाइन क्यों करना है? लाइनअप्स के बाद कई सारे ऐसे अपडेट्स होते हैं जो यूट्यूब पे हम कवर नहीं कर पाते हैं, जो आपकी विनिंग्स कराने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिस ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग टीम से पर्सनली मैं खेलता हूँ, सेम टीम डेली आपको हम टेलीग्राम चैनल पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराते हैं। सो आप सब भी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको सिंपली इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा। सो सभी लोग लिंक पर क्लिक करके फ्री टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना। और आप में से काफी मेरे ऐसे भाई होंगे जो पहली बार इस चैनल के वीडियो को देख रहे होंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिएगा, जिससे फ्यूचर में आने वाली सभी अपडेट्स आप तक पहुंचे सबसे पहले। स्टार्ट करते हैं पॉइंट्स टेबल से। प्रो कबड्डी सीजन 11 के अंदर यू मुंबा की टीम टोटल टू मैचेस खेली है, वन मैच टीम जीती है, वन मैच टीम हारी है। पॉइंट्स टेबल के अंदर फिलहाल नाइन्थ पोजीशन पे out of twelve teams. Bengal Warriors की टीम सीजन 11 के अंदर टोटल टू मैचेस खेली है, वन मैच टीम जीती है, वन मैच टीम हारी है। पॉइंट्स टेबल के अंदर फिलहाल सिक्स पोजीशन पे आउट ऑफ ट्वेल्व टीम्स। दोनों टीम्स के बीच में प्रो कबड्डी के अंदर overall 20 head to head matches खेले गए। यू मुंबा की टीम 14 मैचेस विन की, बंगाल वॉरियर्स की टीम 5 मैचेस विन की और वन मैच टाई रहा। और जो लास्ट मैच खेला गया था दोनों टीम्स के बीच में बंगाल वॉरियर्स ने बीट किया था यू मुंबा को उस मैच में। Recent head to head matches की बात करेंगे, सीजन 10 के अंदर दोनों टीम्स के बीच में total two head to head matches खेले गए थे। फर्स्ट मैच के अंदर यू मुंबा ने दो पॉइंट से बीट किया था बंगाल वॉरियर्स को, 39 एंड 37 स्कोर कार्ड था।
टॉप परफॉर्मर्स की बात करें, यहाँ पर उन्हीं प्लेयर के आपको स्कोर कार्ड देखने को मिलेंगे जो फिलहाल दोनों टीम के स्क्वाड का हिस्सा है। जो प्लेयर स्क्वाड का हिस्सा नहीं है उनका आपको स्टैट्स यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। From U Mumba Amir Mohammad Zafar Danish eight raid points, Rinku Sharma four tackle points, Sombir Goswami one tackle point, M Gokula Kannan zero tackle point. From Bengal Warriors Maninder Singh top performer है जिन्होंने सुपर टेन कंप्लीट किया eleven raid points, Nitin Kumar Dhankar six raid point, Vaibhav Garje zero tackle point, Deepak Shinde zero tackle point. Second match के अंदर बंगाल वॉरियर्स ने बीट किया था यू मुंबा को 12 पॉइंट के बड़े मार्जिन से और इस मैच का स्कोर कार्ड रहा था 34 एंड 46। टॉप परफॉर्मर की बात करें from U Mumba Amir Mohammad Zafar Danish only one raid point, S Mukilan zero tackle point, M Gokula Kannan one tackle point, B two Banwala three tackle point, Sombir Goswami one raid plus three tackle point. Bengal Warriors की तरफ से अगेन मनिंदर सिंह अपना सुपर टेन कंप्लीट करते हैं ten raid points, Nitin Kumar Dhankar eight raid points, S Biswas eight raid points, Vaibhav Garje four tackle points. Team news updates की बात करें, फिलहाल दोनों टीम्स की तरफ से कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज निकल कर नहीं आ रहा है। यू मुंबा की प्रोबेबल स्टार्टिंग सेवन की बात करें, सेंटर पोजीशन से आपको खेलते हुए दिखेंगे मंजीत दहिया, जो कि फ्रेंड्स राइट साइड से रेड करते हैं और ये टीम के I think third raider होंगे because इनका हालिया फॉर्म उतना अच्छा नहीं है तो ज़्यादा रेड नहीं कर रहे हैं। टीम के मेन रेडर होंगे अमीर मोहम्मद जफर दानिश, जो कि बोथ साइड रेडर है। मेजोरिटी ऑफ रेड ये राइट से करते लगभग सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट और थर्टी टू फोर्टी परसेंट रेड आपको लेफ्ट से करते हुए नजर आएंगे और राइट इन पोजिशन पर आपको डिफेंस करते हुए दिखेंगे। Ajit Chauhan left in position पे आपको डिफेंस करते नजर आएंगे और ये फ्रेंड्स टीम के सेकंड मेन रेडर है और ये लेफ्ट साइड से आपको प्रॉपर रेड करते हुए नजर आएंगे। कवर डिफेंडर की बात करें, राइट कवर पे सुनील कुमार, लेफ्ट कवर पे परवेज जायसवाल, कॉर्नर डिफेंडर आपको दिखेंगे रिंकू शर्मा राइट कॉर्नर और Sombir Goswami left corner. Probable substitutes की बात करें, दीपक कुंदू जो कि एज अ लेफ्ट कॉर्नर खेलते हैं, अमीर गुरबानी जो एज अ राइट कॉर्नर खेलते हैं, फॉरेन प्लेयर ईरान से बिलोंग करते हैं, सनी ये लेफ्ट कवर पोजीशन पे खेलते हैं, Ashish Kumar as a right cover खेलते हैं, रोहित रागो लास्ट मैच के अंदर भी मौका मिला था और पहले मैच के अंदर भी इनको मौका मिला था और ये आज के मैच के अंदर भी आपको दिख सकते हैं। अगर मंजीत दहिया फिर से अच्छा परफॉर्म नहीं करते हैं तो उनके प्लेस पर इनको लाया जा सकता है, जो कि काइंड ऑफ एक ऑलराउंडर है, रेड प्लस डिफेंस दोनों ही करते नजर आएंगे, राइट साइड से रेड करते हैं। लेफ्ट रेडर है शुभम कुमार एंड सतीश कनन भी आपको देखने को मिल जाएंगे, जो कि फ्रेंड राइट साइड से रेड करते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं यू मुंबा टीम के हर एक प्लेयर के बारे में फुल डिटेल में। स्टार्ट करते हैं मंजीत दहिया से, जो कि फ्रेंड्स आपको राइट साइड से रेड करते हुए नजर आएंगे। फर्स्ट मैच के अंदर zero raid point, second match के अंदर three raid points. Previous year भी परफॉर्मेंस इनका एवरेज रहा था, प्रति मैच 5.22 इनका एवरेज सक्सेसफुल रेट रहा था। कहीं ना कहीं हालिया फॉर्म काफी बड़ा कंसर्न है और आज के इस मैच के अंदर क्या अपॉर्चुनिटी और चैलेंजेस है। देखो मंजीत दहिया आपको रेड करते नजर आएंगे राइट साइड से, सामने आपको लेफ्ट कॉर्नर पर देखने को मिल जाएंगे फजल अत्राचली, राइट कॉर्नर पे आपको देखने को मिल जाएंगे Nitesh Kumar and right cover position पे मयूर कदम। अगर आप डिफेंस की बात करोगे ना, one of the strongest defence है फ्रेंड्स फॉर राइट रेडर्स, तो यहां से मंजीत दहिया जो कि एक फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, ना इनके स्पीड नजर आ रहा है, ना फुट मूवमेंट, ना रिफ्लेक्सेस, कुछ भी फ्रेंड्स यहाँ पर मैट के ऊपर विजिबल अच्छे तरीके से नहीं हो रहा है। इसके अतिरिक्त एस्केपिंग स्किल्स की बात करेंगे तो पिछले एक दो साल के अंदर इनकी जो एस्केपिंग स्किल्स है कहीं ना कहीं डिक्रीज की है, ठीक है। जितना फ्रेंड्स पहले ये एस्केप अच्छे तरीके से करते थे, हाइट का अभी भी एडवांटेज है, लेकिन सिर्फ हाइट के एडवांटेज से कुछ नहीं होता है, आपको पावर भी चाहिए, आपके पास स्किल्स होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मंजीत दहिया कहीं ना कहीं लैक कर रहे हैं और सामने के जो सभी डिफेंडर है, चाहे बात कर लो फजल अत्राचली की, बहुत ही ज़बरदस्त फॉर्म में पहले मैच के अंदर उन्होंने हाई फाई कंप्लीट किया और लास्ट मैच के अंदर बेहतर परफॉर्म करके आ रहे हैं। मयूर कदम फ्रेंड्स फाइनली फॉर्म में आ चुके हैं, जो स्ट्रॉन्ग डिफेंडर है, ब्लॉक डैश आउट करते हैं, चेन टैकल भी करते हैं, थाई होल्ड भी कई बार कर लेते हैं। नीतीश कुमार का ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि फ्रेंड्स ये जो नीतीश कुमार है ये राइट रेडर के सामने बहुत बेहतर परफॉर्म करता है लेफ्ट रेडर के कंपेरिजन में, क्योंकि ये थाई होल्ड अच्छे तरीके से करता है, चेन टैकल अच्छे तरीके से करता है, एंकल होल्ड उतना अच्छा से नहीं कर पाता, that's why left raider के सामने इसका परफॉर्मेंस थोड़ा खराब रहता है। तो इस मैच के अंदर हाई चांस है मंजीत दहिया एक बार फिर से फ्लॉप होंगे। तो फिलहाल फ्रेंड्स आप ना तो इनको स्मॉल लीग के अंदर प्रेफर कीजिएगा और ना ही फ्रेंड्स इनको इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग्स के अंदर प्रेफर करना। ज्यादा से ज्यादा आपको तीन से चार पॉइंट्स ला करके दे सकते हैं, इससे ज्यादा पॉइंट्स के आप इनसे उम्मीद मत करना। कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल डाउन है और परफॉर्मेंस हमें दिख भी नहीं रहा है। नेक्स्ट आपको प्लेयर देखने को मिलेंगे अजीत चौहान, जो कि फ्रेंड्स आपको लेफ्ट साइड से रेड करते इस मैच में नजर आएंगे। अब लास्ट मैच के अंदर थ्री रेड पॉइंट्स परफॉर्म नहीं कर पाए, पहले मैच के अंदर इन्होंने अपना सुपर टेन कंप्लीट किया, लेकिन आज के इस मैच के अंदर इनके पास अपॉर्चुनिटी रहेगा। अब ये फ्रेंड्स आपको रेड करना चलेंगे लेफ्ट साइड से, जैसा कि आपको पता है जो सामने नीतीश कुमार होंगे राइट कॉर्नर पे, इनका परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहता लेफ्ट रेडर के अगेंस्ट, काफी ज्यादा पॉइंट्स लीक करते हैं, कई बार तो सेल्फ आउट हो जाएंगे, कभी लॉबी आउट हो जाएंगे, कभी पीछे लाइन आउट हो जाएंगे, तो ये सेल्फ आउट भी होते हैं और बहुत बार फ्रेंड्स यहाँ पर पॉइंट्स लीक करते हैं, एंकल होल्ड उतना स्ट्रॉन्ग कर नहीं पाते हैं, ठीक है। फिर आपको लेफ्ट कॉर्नर पे देखने को मिल जाएंगे फजल अत्राचली। इनको सिर्फ आज के मैच के अंदर फजल अत्राचली से बचना पड़ेगा, because फजल अत्राचली का रिकॉर्ड बहुत ही बेहतरीन है, लेफ्ट साइड के रेडर के अगेंस्ट सामने से ब्लॉक कर देते हैं या फिर friends thigh hold chain tackle बहुत जबरदस्त तरीके से करते हैं, ठीक है। लेफ्ट कर्व आपको दिखेंगे प्रवीण ठाकुर। प्रवीण ठाकुर भी एक तरीके से बोलूंगा इनएक्सपीरियंस्ड प्लेयर है, मतलब एक्सपीरियंस्ड आपको उतना ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा, तो यहां से भी पॉइंट्स लीक हो सकता है। तो देखो दो डिफेंडर कहने के आपको वीक देखने को मिलेंगे, एक तो लेफ्ट कवर और दूसरा फ्रेंड्स यहाँ पर जो नीतीश कुमार है जो राइट कॉर्नर पे खेलेगा। तो यहां से अजीत चौहान का फुट मूवमेंट बहुत बेहतरीन है, स्पीड भी बेहतर है और अगर रिफ्लेक्सेस की बात करें वो भी काफी स्मूथ, स्किपिंग स्किल्स भी इस प्लेयर के पास है, डुबकी भी लगाता है, जंप भी लगाता है और फोर्स और पावर का भी काफी अच्छे तरीके से ये यूज करता है। आपने देखा होगा जो मुकाबला यूपी योद्धा के अगेंस्ट खेला गया था वहां पर सुमित इसको ब्लॉक करने आते सामने से, तो वहां पर इसने फोर्स का यूज करते फ्रेंड्स इसने क्या किया था उस मैच के अंदर मल्टी रेड पॉइंट्स उसने किया था। तो यहां पर अजीत चौहान को मैं रेकमेंड कर सकता हूं, आप as a player small league as well as grand league दोनों ही टीम्स के अंदर कंसिडर कर सकते हो। मंजीत दहिया के कंपैरिजन में फार बेटर प्लेयर आपके लिए इस मैच के अंदर होंगे, सिर्फ इनको फजल से बचना पड़ेगा, बाकी के दो डिफेंडर इनको पॉइंट्स गिफ्ट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपको प्लेयर देखने को मिलेंगे अमीर मोहम्मद जफर दानिश, जो कि बोथ साइड रेडर है, 60 टू 70% रेड राइट से करेंगे, 30 टू 40% रेड ये लेफ्ट से करेंगे। फर्स्ट मैच के अंदर 9 raid plus 2 tackle point, second match के अंदर 8 raid plus 2 tackle points. क्या आज के इस मैच के अंदर हमें इनको प्रेफर करना चाहिए? बिल्कुल प्रेफर करना चाहिए।
ये दोनों तरफ से रेड कर सकते हैं, राइट से भी रेड कर सकते हैं, लेफ्ट से भी रेड कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जब राइट से रेड करेंगे तो क्या इनके पास चैलेंजेस और अपॉर्चुनिटी रहेगा। सामने आपको देखने को मिलेंगे फजल अत्राचली, राइट कॉर्नर पर आपको देखने को मिल जाएंगे Nitish Kumar and right cover पर आपको देखने को मिल जाएंगे मयूर कदम। अगर राइट की डिफेंस देखोगे तो आज के इस मैच के अंदर काफी आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेगा as compare to left defence, because Nitish Kumar भी राइट रेडर के अगेंस्ट अच्छा करता है और मयूर कदम भी कहने की प्रवीण ठाकुर के कंपैरिजन में एक बेटर कवर डिफेंडर है, ठीक है। और फजल अत्राचली के बारे में बताने की मुझे नीड है ही नहीं, आप सबको इनके बारे में ऑलरेडी पता है। तो यहाँ से एक चीज मैं कहना चाहूंगा, जो फजल अत्राचली है ना, कई बार ऐसा जो सामने रेडर होता है, जो स्पीडी रेडर होता है, जिसके पास फ्रेंड्स स्पीड देखने को मिलेगा, जिसका फुट मूवमेंट रिफ्लेक्सेस काफी फास्ट है, वहां पर फ्रेंड्स ये स्ट्रगल करते हैं, ठीक है। और अगर सामने कोई ऐसा भी रेडर हो जो टो टच भी करे, किक का भी यूज करे, तो ये सारे गुण आपको देखने को मिल जाएंगे अमीर मोहम्मद जफर दानिश के अंदर, ठीक है। और ये गुजरात जायंट्स के अगेंस्ट भी जब खेले थे, जब पिछले ईयर फजल अत्राचली गुजरात की तरफ से खेल रहे थे, उस मैच के अंदर भी फ्रेंड अमीर मोहम्मद जफर दानिश ने सुपर टेन कंप्लीट किया था। तो एक तो प्लेयर बहुत अच्छे फॉर्म में है, रेडिंग भी कर सकता है, डिफेंस में भी हमेशा फ्रेंड से प्लेयर एक्टिव रहता है, स्पीड भी बेहतर है, फुट मूवमेंट रिफ्लेक्सेस सब कुछ फास्ट है, टो टच करता है, किक लगाता है, रनिंग हैंड टच करता है। इसके अतिरिक्त अगर बात करें तो ये जंप, डुबकी, फोर्स सब कुछ का यूज करते हैं, ठीक है। तो यहां से फ्रेंड्स इस प्लेयर को पॉइंट्स, मुझे लगता है कि डिफेंस भले ही कितना स्ट्रांग हो, लेकिन पॉइंट्स यहां पर डेफिनेटली मिलेगा। और जब लेफ्ट से रेड करेंगे तो इनको और भी ज्यादा फ्रेंड्स यहां पर एडवांटेज मिलेगा, because ये जो कवर डिफेंडर आपको दिखेंगे ना मयूर कदम, इनके प्लेस पर कौन आपको देखने को मिलेगा, इनके प्लेस पर फ्रेंड्स आपको लेफ्ट कवर के तौर पर खेलते हुए नजर आएंगे प्रवीण ठाकुर, ठीक है, जिनके पास फ्रेंड्स आपको उतना एक्सपीरियंस देखने को आज के इस मैच के अंदर नहीं मिलेगा। हो सकता है कि इनके अगेंस्ट पॉइंट्स लीक कर दे। सो इस मैच के अंदर अमीर मोहम्मद जफर दानिश को as a player small league के अंदर ट्राई कर सकते हो। बाकी ग्रैंड लीग्स खेल रहे हो और यू मुंबा के फेवर में कॉम्बिनेशन क्रिएट कर रहे हो तो वहां पर आप इन्हें कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। Rinku Sharma right corner position पे खेलते हुए नजर आएंगे। फर्स्ट मैच के अंदर three tackle point, second match के अंदर वन टैकल पॉइंट। जो हेड टू हेड मैच इन्होंने खेला था अगेंस्ट बंगाल वॉरियर्स, वहां पर इन्होंने फोर टैकल पॉइंट्स किए थे। प्रीवियस ईयर भी इनके रिकॉर्ड काफी सुपर्ब थे। राइट कॉर्नर पे आपको फ्रेंड्स डिफेंस करते नजर आएंगे। सामने से तो कोई रेड नहीं करेगा लेफ्ट साइड से, सभी के सभी जो रेड होंगे आज के इस मैच के अंदर राइट साइड से होगा मनिंदर सिंह, नितिन कुमार धनकर और सुशील काम्ब्रेकर। तो हंड्रेड परसेंट जो रेड होगा फ्रॉम बंगाल वॉरियर्स और राइट से होने वाला है। तो इनके पास क्या अपॉर्चुनिटी, अब देखो ये जो रेडर आपको रेड करते हुए दिखेंगे, ये सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर जाएंगे लेफ्ट कॉर्नर के पास, फिर यहां से आपको फुट मूवमेंट करते हुए राइट कॉर्नर के पास जाते हुए नजर आएंगे। तो वहां पर रिंकू शर्मा क्या कर सकते हैं, थाई होल्ड काफी जबरदस्त तरीके से फ्रेंड्स राइट साइड के रेडर को करते हैं, डबल थाई होल्ड करते हैं, चेन टैकल भी बहुत बेहतरीन तरीके से कर लेते हैं और साथ में फ्रेंड्स आपको ये ब्लॉक भी करते हुए दिख सकते हैं। तो ये सभी स्किल्स आपको इनके पास देखने को मिलेंगे जो कि फ्रेंड्स यूज करते हैं अगेंस्ट राइट रेडर। और इस मैच के अंदर इनके पास अपॉर्चुनिटी फिर से है, ना सिर्फ इनको टीम में आप ट्राई कर सकते हो बल्कि आप फ्रेंड्स अपने टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, स्मॉल लीग्स के अंदर भी और ग्रैंड लीग्स के अंदर भी, दोनों ही जगह फ्रेंड्स आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन इस मुकाबले में रहेंगे। नेक्स्ट प्लेयर दिखेंगे सोमवीर गोस्वामी, जो कि लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन पे आज के इस मैच के अंदर खेलते हुए नजर आएंगे। फर्स्ट मैच के अंदर zero tackle point, second match के अंदर फोर टैकल पॉइंट्स। अब इसका आपको मैं एक्सप्लेनेशन देता हूं। प्रीवियस ईयर आप इनके परफॉर्मेंस देखोगे काफी ज्यादा सुपर परफॉर्मेंस रहा था, क्योंकि जिस दिन चलते हैं उस दिन बिल्कुल धमाका कर देते हैं और या तो बिल्कुल फ्लॉप होते हैं या फिर बिल्कुल अच्छा परफॉर्म करते हैं। ये कुछ उस टाइप के प्लेयर है। अब सोमवीर फ्रेंड्स आपको इस मैच में डिफेंस करेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे। सामने से देखिए आज के इस मैच के अंदर हंड्रेड परसेंट रेड हो रहा है फ्रॉम बंगाल वॉरियर्स। तो ये क्या करते हैं बेसिकली, ये फ्रेंड्स आपको एंकल होल्ड करते हुए नजर आएंगे, ठीक है। इसके अतिरिक्त ये क्या करते हैं, बैक होल्ड करते हैं और वेस्ट होल्ड करते हैं। ये तीन आपको फ्रेंड्स ये स्किल्स यूज करते नजर आएंगे इन रेडर को टैकल करने के लिए। इनमें से अगर बात करें ना तो फ्रेंड्स एंकल होल्ड इनका बहुत ज़्यादा वीक है। अगर कोई रेडर बहुत ज़्यादा डीप चला जाता है, काफ़ी अंदर चला जाता है, तो तब तो वहां पर एंकल होल्ड कर सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स अगर डीप नहीं जाता है तो इनको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। कई बार फ्रेंड्स मैंने इनको देखा है ये लॉबी आउट हो जाते हैं, लाइन आउट पीछे हो जाते हैं, तो ये उतने अच्छे तरीके से राइट साइड के रेडर को ये टैकल नहीं कर पाते। यही रीजन था कि पहले मैच के अंदर पूरी जनता इनको ट्राई कर रही थी, पूरी जनता ने इनको कैप्टन वाइस कैप्टन किया था, बट आपके भाई ने ड्रॉप किया था और ये बिल्कुल फ्लॉप हुए थे, इनको सब्स्टिट्यूट भी कर दिया गया था। आज भी कुछ ऐसा ही देखने को मिल सकता है क्योंकि सामने जो आपको रेडर देखने को मिलेंगे सभी की सभी रेडर फ्रेंड्स आपको अच्छे फॉर्म अच्छे टच में नजर आएंगे। मनिंदर सिंह का थोड़ा सा आपके स्पीड रिफ्लेक्स से स्लो नजर आएगा नितिन कुमार धनकर और सुशील कामरेकर के कंपैरिजन, बट मनिंदर सिंह के पास पावर है, फोर्स है, अगर उनको एडवांस टैकल के लिए सोमवीर जाते हैं तो वहां पर भी पॉइंट्स लीक हो सकता है। बाकी के जो दो रेडर है, एक टो टच करता है फ्रेंड्स नितिन कुमार धनकर बहुत बेहतरीन तरीके से किक का इस्तेमाल करते हैं, और सुशील कामरेकर के पास फ्रेंड्स आपको speed, reflexes, foot movement, power सब कुछ देखने को मिलेगा। तो इस मैच के अंदर जिसको रिस्क लेना है, मैं आपको बता रहा हूं, सोमवीर को आप लोग ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, क्योंकि सोमवीर का मैं आपको कई बार बता चुका हूं, इसका जो परफॉर्मेंस रहता है ना लेफ्ट साइड के रेडर के अगेंस्ट बेहतर होता है, ठीक है, राइट साइड के रेडर के अगेंस्ट उतना ये बेहतर परफॉर्म नहीं कर पाता है। और यही रीजन है कि आज के इस मैच के अंदर हो सकता है कि फ्रेंड्स या तो एक भी टैकल पॉइंट्स ना करे, अगर इसको सब्स्टिट्यूट कर दिया जाता है अर्ली तो, बाकी अगर ज़्यादा से ज़्यादा करेगा तो एक से दो टैकल पॉइंट से कर सकता है, ज़्यादा कि आप इनसे उम्मीद मत कीजिएगा। लास्ट मैच के अंदर इसने गुमान सिंह को ही दो से तीन बार टैकल कर दिया था जो कि लेफ्ट से रेड कर रहे थे, राइट रेडर को तो सिर्फ इसने एक बार टैकल किया था, वो भी काफी डीप चला गया था। अदरवाइज फ्रेंड्स ये उतना अच्छा कर नहीं पाता है राइट साइड के रेडर को टैकल। तो ये चीज़ आपको नोट करके इस मैच में चलना। बाकी जिन्होंने कप्तान इस कप्तान के भाई बिल्कुल मत करना, और अगर बिल्कुल आपको सेफ जाना है तो आप एज अ प्लेयर पिक कर लो। बाकी मेरा अगर बात मानो तो आप इनको ड्रॉप करने का रिस्क इस मैच में ले सकते हो, काफी हाई सिलेक्टेड प्लेयर है और ये गेम चेंजिंग मूव हो सकता है। फिर आपको देखेंगे परवेश वैसवाल जो कि लेफ्ट कवर पोजीशन में खेलते नजर आएंगे। फर्स्ट मैच के अंदर one tackle point, second match के अंदर टू टैकल पॉइंट। सब देखो प्रीवियस ईयर भी उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए थे और इस ईयर भी अभी तक खामोश ही रहे एक तरीके से। ये लेफ्ट कवर पर आपको डिफेंस करते दिखेंगे और इनके पास अपॉर्चुनिटी कम है, क्योंकि देखो लेफ्ट साइड से जो रेड होगा ना इस मैच के अंदर जीरो परसेंट रेड हो रहा है। कौन रेड करेगा? कोई रेड नहीं करेगा। सभी के सभी आज के इस मैच के अंदर जो आपको प्लेयर देखने को मिलेंगे फ्रॉम बंगाल वॉरियर्स, वो सब के सब राइट से रेड करते, चाहे मनिंदर सिंह की बात कर लो, नितिन कुमार धनकर की बात कर लो, फिर सुशील कामरेकर की बात कर लो, और जो प्लेयर सब्स्टिट्यूट आएंगे प्रणय राणे या फिर एस विश्वास, वो भी राइट से रेड करते हैं। तो इनके पास अपॉर्चुनिटी काफी कम है, स्पेशली पांच फिर पांच से ज्यादा के डिफेंस में। लेकिन अगर मान लीजिए कि पांच फिर पांच से कम डिफेंडर है और मैट पे ये जो आपको देख रहे हैं सोमवीर, ये अगर नहीं है तो फिर आपको ये लेफ्ट कवर से लेफ्ट कॉर्नर की पोजीशन में खेलते नजर आएंगे, तो हो सकती है कि वहां पर आपको एक आधी एंकल होल्ड करते दिख जाए। बट इस मैच के अंदर इनके पास अपॉर्चुनिटी काफी कम है, तो फिलहाल दूरी बना करके चलिएगा।
सुनील कुमार राइट कवर आपको खेलते नजर आएंगे और ना सिर्फ इस मैच के अंदर इंपॉर्टेंट रहेंगे बल्कि कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी एक डिसेंट ऑप्शन होंगे। ऐसा क्यों मैं कह रहा हूँ, लास्ट मैच के अंदर three tackle point, first match के अंदर friend zero tackle point, previous year performance इनका अच्छा रहा था। अब ये आपको राइट कवर पर फ्रेंड्स यहाँ पर डिफेंस करते हुए नजर आएंगे और जैसा कि आप सबको पता है आज के इस मैच के अंदर हंड्रेड परसेंट जो रेड होगा फ्रॉम बंगाल वॉरियर्स तो राइट से होने वाला, तीनों को तीनों रेडर राइट रेडर है, तो इनके पास काफी अपॉर्चुनिटी होगा। किसके पास? सुनील कुमार के पास। ये क्या कर सकते हैं, उनको ब्लॉक कर सकते हैं, डैश आउट कर सकते हैं और इस मैच के अंदर मनिंदर सिंह अगर रेड करने जाएंगे तो उनको चेन टेकल बहुत बार आपको सुनील कुमार करते हुए नजर आएंगे। थाई होल्ड तो उतना ज़्यादा नहीं करते हैं एज अ कवर, बट हाँ कई बार कर लेते हैं, बट मोस्टली फ्रेंड्स ये क्या करेंगे, ये तीन आपको चीज़ करते हैं, इनमें से भी प्राइमरली आपको चेन टेकल करेंगे, ठीक है। प्रवेश जायसवाल के साथ इनकी जोड़ी काफ़ी बेहतर रहती है, वो पीछे से फ्रेंड्स यहाँ पर एंकल होल्ड पर थाई होल्ड कर लेते हैं और ये सामने से फ्रेंड्स यहाँ पर अपर बॉडी को होल्ड कर लेते हैं, ठीक है, और अच्छे तरीके से लोग चेन टेकल करते हैं। तो यहाँ से इनके पास काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी इस मैच में रहने वाला है। एक एक्सपीरियंस्ड प्लेयर है, गलती अगर ना करे तो फ्रेंड्स इस मैच के अंदर हाई फाई भी कंप्लीट करने का इनके पास अपॉर्चुनिटी है। तो आप लोग ना सिर्फ एज अ प्लेयर बल्कि कप्तान वाइस कप्तान करने का भी रिस्क ले सकते हो। सब्स्टिट्यूट एंड बेंच प्लेयर के जो भी स्टैट्स एंड नंबर्स होंगे आपको हम टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर देंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक फ्रेंड्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में देखने को मिल जाएगा, जरूर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। अब हम डिस्कस करते हैं बंगाल वॉरियर्स टीम के प्रोबेबल स्टार्टिंग सेवन के बारे में। सेंटर पोजीशन से आपको खेलते हुए नजर आएंगे मनिंदर सिंह, जो कि टीम के लीड और मेन रेडर भी होंगे, राइट साइड से रेड करते हैं। टीम के सेकंड मेन रेडर होंगे नितिन कुमार धनकर, जो कि राइट से रेड करते हैं और लेफ्ट इन पोजीशन में डिफेंस करते नजर आएंगे। टीम के थर्ड मेन रेडर होंगे सुशील काम्ब्रेकर, जो कि पिछले मैच के अपने गेम चेंजर प्लेयर थे। कई आप जाकर के लाइव देखना, 10 से 15 मिनट इनके बारे में हमने डिस्कस किया था, ठीक है। राइट से भी रेड करेंगे और राइट इन पोजीशन में फ्रेंड्स आपको डिफेंस करते नजर आएंगे और डिफेंस में भी काफी एक्टिव रहते हैं, ठीक है। जब भी आपको मैं इनके बारे में आगे डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। कवर डिफेंडर आपको देखेंगे मयूर कदम राइट कवर पे and Praveen Thakur left cover पे। कॉर्नर डिफेंडर की बात करें Nitesh Kumar right corner and Fazal Atrachali left corner position पे खेलते नजर आएंगे। प्रोबेबल सब्स्टिट्यूट्स की बात करें Bebo Garje as a right cover आपको खेलते नजर आएंगे। अगर मयूर कदम इस मैच में बेहतर नहीं परफॉर्म करते तो उनको सब्स्टिट्यूट किया जा सकता है, बट ऐसा मुझे कमी लग रहा है कि होगा। सचिन आपको देखने को मिल जाएंगे एज अ लेफ्ट कवर खेलते हुए। Deepak Arjun Singh right corner, Aditya Singh left corner, S Vishwas right raider है। अर्जुन राठी को मौका मिल सकता है अगर नितिन धनकर और जो सुशील काम्ब्रेकर उनमें से कोई अगर अच्छा परफॉर्म नहीं करता तो उनके प्लेस अर्जुन राठी को इस मैच में मौका मिल सकता है। फिर प्रणय राणे, ये भी फ्रेंड्स यहाँ पर राइट से रेड करते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं हर एक प्लेयर के बारे में फुल डिटेल में। स्टार्ट करते हैं टीम के लीड और मेन रेडर मनिंदर सिंह से, जो कि आपको राइट साइड से रेड करते हुए नजर आएंगे। फर्स्ट मैच के अंदर eight raid point, second match के अंदर एट रेड पॉइंट्स और प्रीवियस ईयर भी जो इनका परफॉर्मेंस था काफी ज्यादा सुपर्ब था। आज के इस मैच के अंदर क्या क्या चैलेंजेस है और क्या अपॉर्चुनिटी इनके पास, देखो ये राइट से रेड करेंगे, सामने कौन होगा, सोमवीर आपको दिखेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे, जिनका रिकॉर्ड ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। राइट रेडर के सामने बहुत ज़्यादा पुअर रहता है, काफ़ी खराब परफॉर्मेंस ये करते हैं राइट रेडर के सामने। लेफ्ट रेडर के अगेंस्ट रिकॉर्ड बहुत ही सुपर है क्योंकि थाई होल्ड काफ़ी अच्छे तरीके से प्लेयर करता है, सामने से ब्लॉक चेन टैकल अच्छे से करता है, बट राइट रेडर के सामने उतना अच्छा से नहीं कर पाता क्योंकि इसका जो एंकल होल्ड है काफ़ी ज़्यादा वीक रहता है, तो काफ़ी बार पॉइंट्स लीक करता है।
और टैकल पॉइंट्स बहुत रेयर ही लेता है राइट रेडर का। फिर आपको दिखेंगे फ्रेंड्स राइट कॉर्नर पे इस मैच के अंदर रिंकू शर्मा, जो कि डेफिनेटली एक खतरा है इनके लिए, क्योंकि देखो रिंकू शर्मा क्या करते हैं, थाई होल्ड बहुत जबरदस्त तरीके से करते हैं, डबल थाई होल्ड करते हैं और यही वीकनेस है मनिंदर सिंह का। अगर कोई इनको thigh hold double thigh hold कर लेता है तो मनिंदर सिंह वहां से ईजिली एस्केप नहीं कर पाते हैं, तो इनसे थोड़ा सा इनको बच के रहना पड़ेगा। लेकिन मैंने देखा है रिंकू शर्मा को भी पिछले कुछ मैचेस के अंदर गलतियां करते हुए एडवांस टैकल के चक्कर में, तो गलतियां यहाँ से भी होगा तो यहाँ से भी इनको कुछ पॉइंट्स मिलेंगे। फिर आपको राइट कवर पर यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे सुनील कुमार, जो कि एक एक्सपीरियंस डिफेंडर है। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर सुनील कुमार भी आउट करेंगे मनिंदर सिंह को और मनिंदर सिंह भी इनको आउट करेंगे, ठीक है। जिसका टाइमिंग परफेक्ट होगा वो फ्रेंड्स यहाँ पर टैकल करेगा या फिर यहाँ पर आउट करेगा। अब देखो यहाँ पर क्या होगा, अगर इस मैच के अंदर सुनील कुमार एडवांस ब्लॉक करने जाते हैं तो मनिंदर सिंह हो सकता है कि मल्टी रेड पॉइंट्स भी आपको करते हुए दिख जाए, लेकिन अगर सुनील कुमार परफेक्ट टाइमिंग के साथ मनिंदर सिंह को थोड़ा अंदर की तरफ चेन टैकल करते हैं तो वहां पर फ्रेंड मनिंदर सिंह को टैकल किया जा सकता है, ठीक है। ये बात आपको नोट करके चलना है। तो मनिंदर सिंह के लिए स्पेशली अगर बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर आज के मैच में थ्रेट कौन होगा, एक तो सुनील कुमार होंगे और एक फ्रेंड्स आपको रिंकू शर्मा दिखेंगे। बाकी लेफ्ट कॉर्नर वाला मुझे लगता है इस मैच के अंदर काफी ज्यादा पॉइंट्स लीक करने वाला है, ठीक है। तो मनिंदर सिंह आप लोग इस मान इस मैच के अंदर भी मान करके चलिए लगभग लगभग फ्रेंड्स आपको आठ से लेकर के कम से कम दस पॉइंट तो देने ही वाले हैं। तो आप इनको टीम में ट्राई कर सकते हैं maximum team as a player. और अगर बंगाल वॉरियर्स के फेवर में अपनी कॉम्बिनेशन क्रिएट कर रहे हैं तो वहां पर फ्रेंड्स आप इनको कप्तान वाइस कप्तान भी कर सकते हो। नेक्स्ट प्लेयर देखेंगे नितिन कुमार धनकर, जो कि राइट साइड से रेड करते हैं। परफॉर्मेंस की बात करेंगे फर्स्ट मैच के अंदर thirteen raid point, second match के अंदर सेवन रेड पॉइंट्स। प्रीवियस से भी इनका परफॉर्मेंस बहुत ही ज्यादा सुपर्ब था, नेक टू नेक फ्रेंड चल रहे हैं ये मनिंदर सिंह के, ठीक है। अब देखो यहां पर ये भी राइट साइड से रेड करेंगे, सामने आपको देखेंगे सोमवीर गोस्वामी, राइट कॉर्नर पर आपको देखने को मिल जाएंगे रिंकू शर्मा एंड राइट कवर पर आपको देखने को मिल जाएंगे सुनील कुमार, ठीक है। अब अगर बात करें सुनील कुमार के अगेंस्ट इनकी परफॉर्मेंस की तो बहुत ज्यादा आपको पुअर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। सुनील कुमार ने काफी ज्यादा फ्रेंड्स इनको टैकल किया, इनको परेशान किया। प्रीवियस भी हमने ये चीज देखा था जब जयपुर के अगेंस्ट मैच खेल रहे थे तो, तो यहाँ पर थोड़ा सा इनको बच के रहना पड़ेगा स्पेशली सुनील कुमार से, क्योंकि वो इनको फ्रेंड्स यहाँ पर chain tackle block dash out कर सकते हैं। और रिंकू शर्मा से भी थोड़ा सा इनको बच के रहना पड़ेगा, जो कि इनको double thigh hold, thigh hold या फिर चेन टैकल कर सकते हैं। इनको पॉइंट्स मिलेंगे बार बार लेफ्ट कॉर्नर के पास से जो सोमवीर है ये फ्रेंड्स यहाँ पर एडवांस टैकल करेगा, गलतियां करेगा, एंकल होल्ड करने के लिए जाएगा, हो सकता है उसको टो टच करके आउट कर दे। तो नितिन कुमार धनकर भी एक, एक एक स्किलफुल रेडर है, बोनस निकालना भी काफी अच्छे तरीके से जानते हैं। तो अगर आप बंगाल वॉरियर्स के फेवर में कॉम्बिनेशन क्रिएट कर रहे हो तो आप इनको अपने फैंटेसी टीम के अंदर ट्राई कर सकते हो, एज अ प्लेयर पिक करके चलिएगा। बाकी स्मॉल लीग के अंदर भी आप लोग चाहो तो एज अ प्लेयर इनको ट्राई कर सकते हो, लेकिन अगर आप इनको पिक करोगे तो कहीं ना कहीं आपको क्रेडिट का प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा, तो आपको कहीं ना कहीं क्रेडिट मेंटेन करना पड़ेगा। मनिंदर और नितिन कुमार धनकर में से किसी एक प्लेयर को ही आप लोग इस मैच के अंदर पिक कीजिएगा। दोनों एक साथ परफॉर्म करेंगे इसकी चांस कम है, क्योंकि सामने का डिफेंस कॉर्नर को छोड़ दो, लेफ्ट कॉर्नर को, तो बाकी right cover and right corner काफी आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। ये बात आपको नोट करके चलना है। फिर आपको देखेंगे सुशील काम्ब्रेकर, जो कि राइट साइड से रेड करते हैं। पहले ही मैच के अंदर इस प्लेयर ने धमाका कर दिया, five raid plus two tackle point. अब देखो इस मैच के अंदर एज अ थर्ड रेडर खेलेगा, यानी या तो इसको डू और डाई सिचुएशन भेज देंगे या फिर एज अ।
जब मैट पे मनिंदर सिंह और नितिन कुमार धनकर नहीं होंगे तब ये रेड करने जाएगा, तो रेड एक्चुअली इसको कम मिलेगा। फिर लास्ट मैच के अंदर भी इसको लास्ट में ज़्यादा रेड मिला, पहले आपके अंदर तो काफ़ी कम रेड किया। और डिफेंस की बात करेंगे तो डिफेंस में क्या करता है वो भी हम बात करेंगे आगे। अब जब रेड करेगा राइट से तो सोमवीर अगेन आपको देखेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे, राइट कॉर्नर पर आपको देखने को मिल जाएंगे Rinku Sharma and right cover पर आपको देखने को मिलेंगे सुनील कुमार। अगर आप इस डिफेंस को देखोगे तो यहाँ पर सिर्फ एक ये वीक लिंक है, सोमवीर अच्छा डिफेंडर है बट लेफ्ट रेडर के सामने अच्छा है, राइट रेडर के सामने अच्छा नहीं कर पाता है। तो यहाँ से सुशील को भी पॉइंट्स मिलेंगे, लेकिन यही दिक्कत है ना फ्रेंड्स, कितना रेड मिलेगा, कितना पॉइंट्स ले पाएगा, क्या ड्रीम टीम का हिस्सा बन पाएगा। तो स्मॉल लीग के अंदर अगर आप ट्राई कर रहे हो तो ये आपका क्रेडिट मेंटेन करा करके देगा। सबसे अच्छी बात आज के मैच के अंदर ये है। तो आप चाहो ना इस मैच के अंदर क्रेडिट को मैनेज करने के लिए नितिन कुमार धनकर के प्लेसमेंट को ट्राई कर लो, अगर मनिंदर सिंह को लेना चाहते हो तो ठीक है। अब इनको पिक कर लो, क्योंकि अगर इनको पिक करोगे तो कहने की आपका क्रेडिट सेव होगा और लगभग लगभग आपको सेम पॉइंट्स दे सकते हैं ये और नितिन कुमार धनकर आज के इस मैच के अंदर, क्योंकि इनके पास एडवांटेज क्या है, ये डिफेंस में भी एक्टिव है। ये फ्रेंड्स आपको राइट इन पर दिख जाएंगे, जब भी राइट रेडर यहाँ पर रेड करना जाता है, फुटवर्क करता है लेफ्ट कॉर्नर से लेकर के राइट कॉर्नर तक, तो ये बीच से निकलते हैं और यहाँ पर थाई होल्ड कर लेते हैं। लास्ट मैच के अंदर दो टैकल इन्होंने इसी सेम तरीके से किया था, जो आशीष करते हैं दबंग दिल्ली के लिए, जो अभिजीत मलिक करते हैं जयपुर पिंक पैंथर्स के लिए, सेम काम ये भी कर रहे हैं फॉर बंगाल वॉरियर्स, ठीक है। तो ये बात आपको नोट करके चलना है। क्रेडिट मैनेज करने के लिए I think इससे बेस्ट प्लेयर आपको आज के मैच में कोई देखने को ना मिले, जो कि रेड प्लस डिफेंस दोनों में आपको यहां पर अहम भूमिका निभाता हुआ नजर आएगा। लेकिन हाँ, ये मत समझ लेना कि सुपर टेन कंप्लीट कर लेगा, सुपर टेन नहीं कंप्लीट करेगा क्योंकि सामने एक भी डिफेंडर आपको अच्छे देखने को आज के इस मैच के अंदर मिलेंगे। फजल अत्राचली इस मैच की एक डिफरेंशियल कप्तान वाइस कप्तान होंगे। डिफेंडर में से मेरे अकॉर्डिंग सबसे बेस्ट ऑप्शन होने वाले सीबीसी के लिए। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, अब देखो ये लेफ्ट कॉर्नर पर खेलेंगे। फर्स्ट मैच के अंदर five tackle point plus one raid point, second match के अंदर थ्री टैकल पॉइंट्स, और जब प्रीवियसली जब इन्होंने खेला था इसी टीम के अगेंस्ट तो इन्होंने हाई फाई भी अपना कंप्लीट किया था, ठीक है। प्रीवियस ईयर भी आप इनका रिकॉर्ड यहाँ पर देख सकते हो। अब हम बात करते हैं आज के इस मैच के अंदर क्या क्या इनके पास अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। देखो सबसे पहले ये कहाँ पर दिखेंगे आपको, लेफ्ट कॉर्नर पर दिखेंगे, सामने से अमीर मोहम्मद जफर दानिश रेड करेंगे, फिर यहाँ से फ्रेंड्स मंजीत दहिया आपको रेड करते नजर आएंगे, और जब लेफ्ट से रेड होगा अजीत चौहान या फिर जब अमीर मोहम्मद जफर दानिश लेफ्ट से रेड करेंगे, क्योंकि Amir Mohammad Zafar Danish both side raider है, लेफ्ट से भी रेड करते हैं राइट से भी रेड करते हैं। मेजोरिटी ऑफ रेड राइट से करेंगे सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट और थर्टी टू फोर्टी परसेंट आपको लेफ्ट से करते नजर आएंगे। तो इनका जो रिकॉर्ड है फजल का दोनों साइड के रेडर के अगेंस्ट काफी आपको बढ़िया देखने को मिल जाएगा। राइट रेडर को strong ankle hold back hold करते हैं, और जब लेफ्ट से रेड होता है तो फ्रेंड्स यहाँ पर लेफ्ट रेडर का क्या करते हैं, ये double thigh hold, thigh hold सामने से ब्लॉक करते हैं। तो फजल इस मैच के अंदर मेरे अकॉर्डिंग एक बेस्ट ऑप्शन है फॉर कैप्टन वाइस कैप्टन, क्योंकि दोनों टीम का डिफेंस अगर आप देखोगे ना तो कहने की काफी बेहतर है। तो हो सकता है कि इस मैच के अंदर रेडर उतना अच्छा काम ना कर पाए जिससे हम कप्तान वाइस कप्तान ट्राई कर सके। जैसा आपको मैंने बताया ना, कल का मैच देख लो आप, गौरव खत्री और हमने अमन को कैप्टन वाइस कैप्टन किया था, असलम इनामदार, मोहित गोयत को हमने ट्राई नहीं किया था, उसका भी पीछे का लॉजिक और रीजन था, ठीक है। तो ये सब कुछ आपको ध्यान से समझना पड़ेगा किसको आप ट्राई करो। मनिंदर सिंह ऐसा नहीं बोल रहा कि फ्लॉप होंगे, नितिन कुमार धनकर और सुशील कामरेकर उन दोनों में से कोई एक परफॉर्म करेगा, बट क्या उतना अच्छा परफॉर्म करेंगे जिससे वो कैप्टन के लायक हो? तो कहीं ना कहीं वो चीज़ नहीं मुझे लग रहा है इस मैच में, इसलिए हम एज अ प्लेयर उनको रेकमेंड किए और इन्हें आप कप्तान वाइस कप्तान आज के मैच में ट्राई कर सकते हो। नेक्स्ट आपको प्लेयर देखने को मिल जाएंगे नीतीश कुमार, जो कि राइट कॉर्नर पर देखेंगे, टीम का वाइस कैप्टन भी है। फर्स्ट मैच के अंदर one tackle point, second match के अंदर भाई साहब का खाता भी नहीं खोला और प्रीवियस ईयर थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म किया था, बट इस ईयर अभी तक वैसा हमें परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला है। अब देखो ये आपको दिखेंगे राइट कॉर्नर पर, लेफ्ट से जब रेड होगा तब इनसे भूल जाओ कि ये क्या करेंगे, ठीक है। बहुत बेकार परफॉर्मेंस करते हैं, एंकल होल्ड काफ़ी इनका वीक रहता है, कई बार लॉबी आउट हो जाते हैं, कई बार लाइन आउट हो जाते हैं पीछे, तो उतना अच्छा परफॉर्मेंस आपको लेफ्ट साइड के रेडर के अगेंस्ट इनका देखने को नहीं मिलेगा। जब राइट से रेड होगा ना तो अब इनके पास अपॉर्चुनिटी रहेगा, ये ध्यान रखिए, क्योंकि ये क्या करते हैं, डबल थाई होल्ड काफ़ी बेहतरीन तरीके से करते हैं, थाई होल्ड काफ़ी बेहतरीन तरीके से करते हैं, चेन टैकल भी कर लेते हैं कई बार फ्रेंड्स यहाँ पर आ, राइट साइड के रेडर को, ठीक है। हालांकि काफ़ी रेयर स्किल से, मतलब रेयर क्या बोलूँगा, ये काफ़ी कम करता है, चेन टैकल काफ़ी कम करता है, मोस्टली ये डबल थाई होल्ड और थाई होल्ड आपको करते नजर आएंगे राइट साइड के रेडर के अगेंस्ट। ब्लॉक भी उतना अच्छा इनका नहीं रहता है, ब्लॉक भी उतना परफेक्ट इनका रहता नहीं है, तो मैं, मैं बेसिकली बोलूँगा ये काफ़ी बेहतर तरीके से करते हैं राइट साइड के रेडर के। तो अगर आप यहाँ पर बंगाल वॉरियर्स के फेवर में कॉम्बिनेशन क्रिएट कर रहे हो ग्रैंड लीग्स की, तो वहाँ पर आप इनको एज अ प्लेयर अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। बट हाँ, स्मॉल लीग के अंदर कहीं ना कहीं रिस्की है, क्योंकि फ्रेंड्स गलतियाँ काफ़ी भी कर रहे हैं और उतना ज़्यादा फ्रेंड्स बेहतर परफॉर्मेंस हमें इनकी तरफ से देखने को मिला नहीं है। तो ये बात आपको नोट करके चलना। जीएल में एक अच्छा चॉइस होंगे, एक डिफरेंशियल प्लेयर होंगे, बट स्मॉल लीग के अंदर I don't think मैं इनको प्रेफर कर पाऊंगा। मयूर कदम की बात करेंगे तो राइट कवर आपको खेलते नजर आएंगे। पहले मैच के अंदर दो टैकल पॉइंट, सेकंड मैच के अंदर तीन टैकल पॉइंट। अब ये प्लेयर है ना काफी अग्रेसिव प्लेयर है, ठीक है। ये आपको एक पावरफुल डिफेंडर आप कह सकते हो, ये आपको राइट कवर पर देखने को मिल जाएंगे। जब यहाँ से राइट साइड से रेड होगा ना तो मंजीत हो गए, मंजीत को परेशान करेंगे, हो सकता है मंजीत को एक से दो बार टैकल कर दे इस मैच में, ठीक है। फिर मंजीत को बाद में कोच सब्स्टिट्यूट करे तो अलग बात है। अगर यहाँ से जफर दानिश भी रेड करते हैं उनको भी ये परेशान कर सकते हैं, काफ़ी पावरफुल डिफेंडर है, बट थोड़ा सा टाइमिंग कहीं ना कहीं कई बार गलत इनकी हो जाती है एडवांस टैकल के चक्कर में, तो वहाँ पर पॉइंट्स लीक कर देते हैं, डिफेंडर अच्छे हैं। तो इनको मैं इस मैच में ऊपर रखूंगा नीतीश कुमार के कंपेरिजन में, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये अटेम्प्ट लेते हैं, नीतीश कुमार तो अटेम्प्ट भी कम ले रहे हैं और जब ले रहे हैं तब काफी गलतियां कर रहे हैं, ठीक है। मयूर कदम के साथ वैसा नहीं है, ये आपको मान लो कि दो टैकल कर रहा है तो दो अनसक्सेसफुल टैकल, ऐसा कुछ है। ये अटेम्प्ट प्लेयर लेता है और पावरफुल डिफेंडर है। मंजीत का जिसका फ्रेंड्स अभी पावर उतना नजर नहीं आ रहा है, रिफ्लेक्सेस, फुट मूवमेंट, स्पीड काफी स्लो है, तो उनको ये ब्लॉक कर सकते हैं, डैश आउट कर सकते हैं, थाई होल्ड भी कर सकते हैं, चेन टैकल भी कर सकते हैं, सब कुछ स्किल्स इस प्लेयर के पास आपको देखने को मिल जाएंगे। तो मयूर कदम को आप चाहो तो स्मॉल लीग के अंदर भी ले सकते हो और ग्रैंड लीग्स के अंदर भी आप इनको ट्राई कर सकते हो। प्रवीण ठाकुर जो एज अ लेफ्ट कवर इस मैच में खेलेंगे, इनका रोल मुझे उतना इंपॉर्टेंट नजर नहीं आ रहा है। पहले मैच के अंदर फ्रेंड्स खेले नहीं थे, सेकंड मैच के अंदर वन टैकल पॉइंट। अब देखो आज के इस मैच के अंदर ये आपको एज अ लेफ्ट कवर खेलेंगे, सामने से रेड अगर देखोगे लेफ्ट से थोड़ा कम होगा, लगभग आप मान के चलो कि 30 टू 40 परसेंट मैक्सिमम रेड होगा, इससे ज़्यादा कि आप उम्मीद मत करना।
अजीत चौहान और अमीर मोहम्मद जफर दानिश दोनों ही रेड करेंगे लेफ्ट साइड से। हालांकि Amir Mohammad Zafar Danish maximum raid right से करते हैं, बट थर्टी टू फोर्टी परसेंट आपको लेफ्ट से भी करते हुए दिख सकती है इस मैच में, ठीक है। तो अब ये जो प्लेयर है इसके पास एक तो अपॉर्चुनिटी कम है, दूसरा एक्सपीरियंस की कहने की फ्रेंड्स आपको कमी देखने को मिलेगी। और जो सामने रेडर रेड करेंगे ये स्पीडी रेडर है, ये फ्रेंड्स यहाँ पर फुर्तीले रेडर है, स्पीड रिफ्लेक्सेस फुटमेंट काफ़ी फास्ट है। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं फ्रेंड्स यहाँ पर इस मैच में स्ट्रगल कर सकते हैं उनको टैकल करने के लिए, और इनसे बेटर ऑप्शन अपने पास अवेलेबल है। हो सकता है कि एक आधी टैकल करे, बट उससे तो ड्रीम टीम का हिस्सा नहीं बन पाएंगे ना। तो मुझे बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की इनसे उम्मीद नहीं है, ठीक है। अगर आप बंगाल वॉरियर्स के फेवर में टीम बना रहे हो, क्रेडिट भी मेंटेन करना है, तब आप भले चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बट मैं ज़्यादा टीम इनको रेकमेंड इस मैच में नहीं करूँ, ना ही स्मॉल लीग्स के अंदर और ना ही ग्रैंड लीग्स के अंदर। सब्स्टिट्यूट एंड बेंच प्लेयर के जो भी स्टैट्स एंड नंबर्स होंगे आपको हम टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर देंगे। टेलीग्राम चैनल के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कॉमेंट सेक्शन में जरूर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। फिलहाल के लिए फ्रेंड्स ये मेरा डेमो टीम है, इस मैच का फाइनल ग्रैंड लीग्स और स्मॉल लीग्स टीम आपको मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कॉमेंट सेक्शन में जरूर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिए, जिससे फ्रेंड्स फ्यूचर में आने वाली सभी अपडेट्स आप तक पहुंचे सबसे पहले। डिफेंडर सेक्शन से सुनील कुमार, फजल अत्राचली, रिंकू शर्मा एंड नीतीश कुमार को प्रेफर करके चल रहा हूं। ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने अमीर मोहम्मद जफर दानिश को प्रेफर किया एंड सोमवीर को। रेडर सेक्शन से मैंने ट्राई किया मनिंदर सिंह को। अब देखो इस टीम के अंदर आप लोग चेंजेस क्या कर सकते हो। पहले अगर बात करें कैप्टन वाइस कैप्टन को लेकर के, तो मेरे कैप्टन है फजल अत्राचली एंड रिंकू शर्मा, ठीक है। आप चाहो तो फ्रेंड्स यहाँ पर सुनील कुमार को ट्राई कर सकते हो इस मैच में, जिनका रोल इस मैच में काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके अतिरिक्त आप लोग अमीर मोहम्मद जफर दानिश को ट्राई कर सकते हो एंड मनिंदर सिंह को ट्राई कर सकते हो। ये तीन अदर ऑप्शंस आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। अब चेंजेस की बात करें, अगर आपको यहां से नितिन कुमार धनकर को लेना है या फिर सुशील काम्बरेकर को लेना है तो उनको भी पिक कर सकते हो। किसके प्लेस पर आप ट्राई करोगे, यहां पे आप सोमवीर के प्लेस पर ट्राई कर सकते हो, ठीक है। और मयूर कदम को आप लोग लेकर के आ सकते हो नीतीश कुमार के प्लेस पे, ठीक है। मैं हो सकता है कि चेंजेस करूं इस टीम में ना फ्रेंड्स, आपको बता रहा हूं अभी से कई सारे चेंजेस हो सकते हैं, including captain and vice captain. So make sure आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखें, because ये मेरी फाइनल टीम नहीं है। तो आपको फाइनल टीम कहाँ मिलेगी, टेलीग्राम पर मिलेगी। डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में लिंक है, ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। जय हिंद।